अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग SafeCity के साथ मैं हूं ज़ुबैर शारिक। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे, आपकी अच्छी सुबह का आगाज़ हो गया होगा, नाश्ता वगैरह कर लिया होगा, घर के बाकी मामलात में आप लोग सलाह मशवरा करने लग गए होंगे कि घर का अब जो बकिया टाइम है, दोपहर का खाना, उसके बाद क्या क्या चीज़ें करनी है, कहीं जाना है, कहीं आना है, ये तमाम चीज़ें आप बैठ के सोच रहे होंगे। तो इसके साथ साथ अगर हम देखते हैं वक्त जिस तरह से टाइम गुजर रहा है, चीज़ें गुजर रही हैं, दुनिया बड़ी फास्ट हो गई है, लोग बहुत ज़्यादा फास्ट हो गए हैं और इस फास्ट दुनिया के अंदर जो दुनिया आजकल चल रही है, इसके अंदर ख़ुद पे काबू रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़रूरी है। जो शख्स ख़ुद पे काबू रख पाता है, जो शख्स अपने इमोशंस पे काबू रख पाता है, कामयाब शख्स वही है। तो इसी इमोशंस पे काबू रखने आ, को लेकर मैं एक कोटेशन कोट करने जा रहा हूँ, मेरे अभी भी जहन में आई है कि गुस्से की हालत में, क्योंकि गुस्सा इंसान का दुश्मन होता है, गुस्से में उसको कुछ समझ बूझ नहीं आ रही होती कि वो क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, सही गलत की पहचान वो भूल जाता है। तो गुस्से की हालत में खामोशी आला ज़र्फ़ी की निशानी है। तो जो गुस्से की हालत में चुप रह सकता है वो आला ज़र्फ़ शख्स है, क्योंकि सिर्फ़ और सिर्फ अम्बियाओं को, पैगम्बरों को, आ, बड़े बुज़ुर्गों को ये आ, कमांड हासिल है थी अल्लाह की तरफ से कि वो गुस्से की हालत में भी अपने मुंह से कुछ गलत नहीं निकालते थे। इसके अलावा हम आम इंसानों को जो कि उनकी खाक के बराबर भी नहीं है, उन्हें बिल्कुल भी कमांड हासिल नहीं है कि वो गुस्से की हालत में मुंह से अपने अच्छे लफ्ज़ निकालें, वो हमेशा बुरा ही निकालते हैं। तो अपने इमोशंस में कंट्रोल रखें। गुस्से की हालत में सबसे बेहतरीन चीज़ है कि आप खामोश हो जाएं। तो इसके साथ साथ हम अपने पहले सेगमेंट की तरफ चलते हैं जो है आज के अखबारात। तो आज के अखबारात में हमारी पहली खबर मौसम के हवाले से है कि महकमा मौसमियात की पेशन गोई है कि आंधी आंधी और उसके साथ साथ खुश्क मामलात रहने का पेशन गोई की है महकमा मौसमियात ने। इसके साथ साथ जो तफसीली न्यूज़ है वो ये है कि मैदानी इलाकों में मौसम खुश्क और शुमाली इलाकों जात में बारिश का इम्कान है। मतलब कि मैदानी इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा और शुमाली इलाका जात में बारिश का इम्कान है। तो कहने का मकसद ये है कि दिन में गर्मी रहेगी और मोस्ट प्रोबेबली रात को बारिश का इम्कान हो। तो ये मौसम जो है ये आंख मिचौली का खेल हमारे साथ खेलता रहता है, कभी कुछ हो जाता है कभी कुछ हो जाता है, लेकिन हम पाकिस्तानी, हम एशियन चार मौसम आ, को झेलने के, बर्दाश्त करने के आदी हैं, तो कोई बात नहीं। लेकिन हमने ख़बर दी आपको, ख़बर देना हमारा मकसद था। चलते हैं अपनी अगली खबर में। अगली खबर यह है कि वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ ने तलबा को बड़ी खुशखबरी सुना दी। वो खुशखबरी ये है कि सात साल पहले जो लैपटॉप स्कीम आई थी, जिसमें स्टूडेंट्स को, तलबा तलबात को लैपटॉप्स तकसीम किए थे, लैपटॉप्स दिए थे तलबा तलबात को। तो अब वो स्कीम दोबारा लॉन्च करवाई जा रही है और बहुत जल्द ही लैपटॉप्स दिए जाना शुरू हो जाएंगे। लैपटॉप्स देने का सिलसिला जारी हो जाएगा उन तलबा तलबात को जो एक क्राइटेरिया के अकॉर्डिंगली फ़िट बैठेंगे, जिनका क्राइटेरिया सेट होगा, उनको लैपटॉप्स लाजमी मिलेंगे। तो ये वज़ीर आला मरियम नवाज़ शरीफ का एक और इनिशिएटिव है तलबा तालबात के लिए, स्टूडेंट्स के लिए। तो चलते हैं अपनी अगली खबर पे। हमारी अगली खबर 24 घंटे की कारकर्दगी है Punjab Safe Cities Authority की। इसमें इमरजेंसी हेल्पलाइन वन फाइव पर उनसठ हज़ार दो सौ छत्तीस कॉल्स मौसूल हुई हैं। देखिए कितना बड़ा स्टैट है, ये कितना बड़ा फिगर है उनसठ हज़ार दो सौ छत्तीस कॉल्स का, मतलब sixty nine thousand two hundred and thirty six calls आपको मौसूल हुई हैं, जिसमें मेजॉरिटी फ़ेक हैं, फेक कॉल्स हैं। और बार बार अपने प्लेटफॉर्म से हम ये आपसे गुजारिश करते हैं कि फ़ेक कॉल मत करें, किसी की हक तलफ़ी होती है। अगर फ़ेक कॉल ये कम हो जाएं तो ये कॉल्स हज़ारों की बजाय सौ की तादाद में आ जाएं, क्योंकि वैलिड केस बहुत आ, कम बनते हैं, ज़्यादातर फ़ेक कॉल्स ही आती हैं और इन फ़ेक कॉल्स की वजह से जो वैलिड कॉल्स होती हैं, वैलिड कॉल्स करने वाले होते हैं, उनका बड़ा नुकसान होता है। और उसके बाद पाँच हज़ार छः सौ छियानवे कॉल्स पर शहरियों को मुख्तलिफ़ केसेस में, मुख्तलिफ़ केसेस में जिसमें आपके हर तरह के जराइम आते हैं, मेडिकल केसेस आते हैं, ट्रैफिक केसेस आते हैं, उसमें असिस्टेंस दी गई है, पुलिस की तरफ से मदद फराहम की गई है। और SafeCity कैमरों से एक हज़ार पाँच मशकूक सरगर्मियों की निशानदेही की गई है। हमारे वर्चुअल पेट्रोलिंग ऑफिसर्स जो होते हैं मशकूक सरगर्मियों की सरगर्मियों की निशानदेही करते हैं। उसके बाद PunjabPolice वुमन सेफ्टी ऐप के ज़रिए चौंतीस ख़वातीन को मदद फराहम की गई है। वुमन सेफ्टी ऐप इंस्टॉल करें, आप लोगों की सेफ्टी के लिए है, आप लोगों को महफूज रखने के लिए है। तो please it's a request, install that women safety app. कहीं भी हों, किसी जगह पे भी हों, आप इस ऐप की फैसिलिटी को अवेल करते हुए अपनी किसी भी प्रॉब्लम को यहाँ पे बैठे Punjab Safe Cities Authority में बैठे नुमाइंदे से जो फीमेल ऑफिसर हैं उनसे कम्युनिकेट कर सकते हैं, कोई भी आपको प्रॉब्लम हो खातून को। उसके साथ साथ SafeCity हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक डाटा एनालिसिस सेंटर है उसने तेरह केसेस में पुलिस को शवाहिद फराहम किए हैं। उसके साथ शहरी जराइम की खुफिया इतला देने के लिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि शहरी जराइम की खुफिया इतला देने के लिए क्राइम स्टॉपर्स नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। ये क्राइम स्टॉपर नंबर्स क्या है, क्राइम स्टॉपर सर्विस क्या है, ये एक नई सर्विस लॉन्च की गई है जिसके अंदर आप लोग अपनी आइडेंटिटी को डिस्क्लोज़ किए बगैर, मतलब आप नहीं चाहते कि आपकी शनाख्त ज़ाहिर हो किसी भी किस्म से, कोई हालात नहीं हैं, आप नहीं चाहते कि मोहल्ले में आपका नाम आए, आप लोगों ने इस मोहल्ले में रहना है, लोगों के इस तरह के ख़दशात काफ़ी ज़्यादा होते हैं कि शनाख्त हमारी डिस्क्लोज़ ना हो, तो एक क्राइम स्टॉपर सर्विस उन लोगों की ख़दशात को दूर करने के लिए बनाई गई है कि आप अगर देखें बिजली चोरी हो रही है, पानी चोरा पानी चोरी हो रही है, गैस चोरी हो रही है, उसके बाद।
जुआ खेला जा रहा है, पतंगबाजी हो रही है, सेक्सुअल ऑफेंसेस हो रहे हैं, हरासमेंट हो रही है किसी भी किस्म की, तो आप इन किस्म के इस तरह के जो जराइम हैं उन जराइम की इतला आप क्राइम स्टॉपर्स नंबर पे दे सकते हैं। और इसका नंबर मैं आपको बताता चलूँ, नंबर क्या है, zero double three SafeCity, यानी zero double three seven two double three two four eight nine, ये इसका नंबर है। यहाँ पे आप इतला दे सकते हैं। लेकिन लेकिन सबसे अहम बात यह है कि आपने क्राइम स्टॉपर नंबर पे एमरजेंसी कॉल नहीं करनी। एमरजेंसी कॉल के लिए वन फाइव है। मैं फिर आपको बताता चलूँ, एमरजेंसी मतलब कि फ़ौरन आपको पुलिस की मदद चाहिए, उसके लिए वन फाइव है। वैसे आपने खुफिया इतला देनी है, जो मैंने आपको जराइम बताए उनकी इतला देनी है, उसके लिए क्राइम स्टॉपर क्राइम स्टॉपर्स का नंबर है। और इसके साथ साथ आप Punjab Safe Cities Authority की वेबसाइट पर जाके वीडियो एविडेंस और पिक्चर्स भी आप दे सकते हैं जराइम के हवाले से इस क्राइम स्टॉपर्स सर्विस के अंदर रहते हुए। ये सर्विस ये भी फीचर आपको देती है कि आप वीडियो शवाहिद और पिक्चर्स भी दे सकते हैं, इस तरह का डाटा भी प्रोवाइड कर सकते हैं Punjab Safe City Authority की वेबसाइट पर जाके। तो चलते हैं और वेबसाइट भी बताता चलूँ मैं आपको, जो है W W W dot P S C A dot G O P dot P K. ये हमारी Punjab Safe City Authority की वेबसाइट है। यहाँ पे जाके आप शवाहिद और उसके साथ वीडियो एविडेंस और पिक्चर्स वगैरह दे सकते हैं, इससे आपकी आइडेंटिटी डिस्क्लोज नहीं होगी। और उसके बाद हम अगली खबर देते हैं कि गूगल पाकिस्तान के लिए 2024 में पैंतालीस हज़ार स्कॉलरशिप फराहम करेगा। ये गूगल की तरफ से बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है और गूगल हम शुक्रिया अदा करते हैं कि वो पाकिस्तान को 2024 में पैंतालीस हज़ार स्कॉलरशिप फराहम करेगा। और इसकी थोड़ी खबर की तफसील देता चलूँ मैं आपको कि गूगल ने पाकिस्तान में मसनूई ज़हानत के लिए अपनी सपोर्ट जो है सपोर्ट देने का फ़ैसला कर लिया है कि गूगल ने फ्रीलांसर्स और ख़वातीन को मदद फ़राहम करने का फ़ैसला कर लिया है। तो गूगल का बहुत शुक्रिया। और गूगल ने गूगल की तरफ से ये इंस्ट्रक्शंस आई हैं, ये गूगल की तरफ से ये आ, सारी चीज़ें हो रही हैं कि अट्ठाईस फ़ीसद ख़वातीन को गूगल जो है वो सर्टिफिकेट्स देगा, स्कॉलरशिप्स, ये जो फ्रीलांसर ये जो स्कॉलरशिप फराहम करेगा। तो गूगल ने ये बड़ी ही बेहतरीन किस्म का गूगल का इनिशिएटिव है, हम शुक्रिया अदा करते हैं गूगल का। और हमारी अगली खबर यह है कि अल्लाह आपका भला करे कि हम हमेशा अपने प्लेटफॉर्म से फ़लस्तीन की ख़बर जो है वो शेयर करते हैं। अपनी जो जंग हो रही है जिसमें चौंतीस हज़ार से ज़्यादा जानें जा चुकी हैं, जिसके अंदर ज़्यादातर बच्चे और ख़वातीन शामिल हैं। अपने प्लेटफॉर्म से ख़बर शेयर करते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा में फ़लस्तीन को मुकम्मल आज़ाद ख़ुद मुख्तार रियासत का दर्जा मिलने का इम्कान है।
ये एक अच्छा इनिशिएटिव है, ये एक अच्छी खबर है। हम दुआ करते हैं जो इतने टाइम से इसराइल जुल्म कर रहा है फ़लस्तीन पर, गज़ा के वासियों पर, और इतनी जानें जा चुकी हैं और इस जाने जाने की वजह से बहुत सारा नुकसान हो गया है और बहुत सारे शहीद हो गए हैं। तो हम अपने प्लेटफॉर्म से ये दुआ करते हैं कि ये जुल्म और बर्बरियत का निज़ाम रुक जाए और आलमी इदारों से रिक्वेस्ट करते हैं कि जंग बंदी की जाए और वहाँ पे सुकून लाया जाए, क्योंकि वो लोग भी उतने ही हकदार हैं अमन के, सुकून के, जितने आप और मैं। ये हमारा था पहला सेगमेंट और अब हम चलेंगे अपने नेक्स्ट सेगमेंट में। उसके लिए हमें लेना है एक छोटा सा ब्रेक। हमारे साथ रहिएगा, stay with us. Welcome back नाजरीन, गुड मॉर्निंग SafeCity में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, आप इस चीज़ से वाकिफ़ होंगे कि इंसान की नफ्सियात ये बहुत अहम किरदार अदा करती हैं किसी भी चीज़ के अंदर, और नफ्सियात की भी मुख्तलिफ़ टाइप्स हैं। एक टाइप होती है criminology, कि criminology के अंदर एक प्रॉपर डिग्री है, ये तलबा तालिबात डिग्री हासिल करके निकलते हैं क्रिमिनल साइकोलॉजी के अंदर। तो इसी नफ्सियात को लेते हुए हम हाँ, बात करेंगे अपने इस प्रोग्राम के अंदर कि ये क्रिमिनल साइकोलॉजी है क्या, ये human behaviour, human actions, human views, human reactions, ये बेसिकली है क्या और criminology की निगाह में इसको किस तरह से डिफ़ाइन किया जाता है। तो इसी बारे हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं प्रोफेसर Muhammad Ramzan साहब, और ये हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं criminology में जामिया पंजाब से। तो सर को वेलकम कहते हैं प्रोग्राम के अंदर। अस्सलाम वालेकुम sir.
Sir
Sir, first of all a very warm welcome to our show. Sir, मैं हमेशा अपने प्रोग्राम में कहता हूँ ये लाइन, मेरे नाजरीन भी जानते हैं कि वक्त एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है और ये वक्त निकालना, कोई भी निकाल के आता है तो हमारे लिए वो सर आंखों पे है। तो सर आपने अपना वक्त दिया, इसके लिए तो बहुत ज़्यादा सर हम आपके शुक्रगुजार हैं।
Thank you.
सर आप, मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि सर ये criminology बेसिकली क्या है, इसका मुतालिया क्या है, तारीख क्या है, इसका पस मंज़र क्या है? सबसे पहले तो सर ये नाजरीन को बताएं।
देखें, ह्यूमन बिहेवियर जो है उसको हम डिफरेंट डायमेंशन से स्टडी करते हैं और ह्यूमन बिहेवियर को स्टडी करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। Criminology को अगर हम देखें तो criminology जो है ये एक इतना पुराना एक डिसिप्लिन है जितनी कि ह्यूमन हिस्ट्री है, कि जब से दुनिया में इंसान आया वो किसी न किसी तरह से उसने वायलेशंस भी की और क्राइम भी किए। मतलब हर society का जो है वो अपना एक सिस्टम होता है, अपने एक standards of good and bad होते हैं।
वो standard of good and bad क्यों होते हैं? वो बेसिकली इसलिए होते हैं कि हर society ये चाहती है कि वो अपने सिटीजन्स को, अपने मेंबर्स जो हैं उनके बिहेवियर को रेगुलेट करे। ठीक है, रेगुलेट जब बिहेवियर होगा तो society में अमन रहेगा। ठीक है, अगर एक सॉर्ट ऑफ इरेगुलरिटी होगी तो फिर एक कैओटिक सिचुएशन होगी, society में अफरा तफरी होगी, किसी को नहीं पता कि अच्छा क्या है बुरा क्या है। तो उसके लिए जो है हमेशा से एक एफर्ट होती रही है। और criminology को अगर एक आम आदमी के लिए हम आ, बताना चाहें कि ये क्या है, तो ये एक ऐसा डिसिप्लिन है जो criminal behavior को इन डिटेल होलिस्टिकली एक साइंटिफिक अंदाज में स्टडी करता है। आज के दौर में अगर हम देखें तो criminology जो है ये एक इंटरडिसिप्लिनरी डिसिप्लिन बन चुका है कि चूँकि crime की इन्वेस्टिगेशन, crime को डिटेक्ट करना, उसकी कॉजेज़, उसकी रीजंस, उसकी प्रोबेबिलिटी, इसके लिए जो है criminology बाकी डिपार्टमेंट के साथ भी कोलैबोरेट करते हैं।
सर, मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि criminology की तालीम हासिल करके अगर कोई नौजवान है, ख्वाह वो ख़ातून है या लड़का है, तो सर वो किन किन शोबों को मुस्तकबिल में ज्वाइन कर सकता है? मतलब स्कोप क्या है इस criminology की फील्ड का?
जी, criminology एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है और हमारे पास इस वक्त Institute of Social and Cultural Study में जो criminology डिपार्टमेंट है तो उसमें सबसे ज़्यादा तादाद जो है criminology के स्टूडेंट्स की है। पाकिस्तान में ये एक एमर्जिंग डिसिप्लिन के तौर पे सामने आ रहा है। अब बहुत सारे लोग इसको एज ए करियर अडॉप्ट कर रहे हैं। तो जो लोग मसलन criminology को स्टडी करना चाहें आ, उनके लिए जो है criminology में इस वक्त बीएस प्रोग्राम स्टार्ट किया हुआ है। इसी तरह से उसकी मॉर्निंग रेप्लिका और उसकी जो है इवनिंग क्लासेस हैं। जो लोग criminology स्टडी करके पास आउट होते हैं वो डिफरेंट लॉ एनफोर्सिंग एजेंसीज़ में जॉब कर सकते हैं, जैसे पुलिस डिपार्टमेंट है, जैसे सीटीडी है, एफआईए है, इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं, ठीक है। इसी तरह से जैसे आपका ये SafeCity है और भी बहुत सारी सिक्योरिटी से रिलेटेड जितने भी इदारे हैं, चाहे वो पब्लिक सेक्टर में हैं या इवन प्राइवेट सेक्टर में हैं, तो वहाँ पे criminology के जो पास आउट होने वाले स्टूडेंट्स हैं, they can join there as a career.
Sir, criminology की स्टडी हासिल जो शख्स करता है, लड़का या लड़की, सर इससे वो society को किस हद तक फ़ायदा पहुंचा सकता है?
देखिए, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि अब जैसे जैसे एक कह लें कि साइंटिफिक डेवलपमेंट हो रही है, जैसे जैसे टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट हो रही है, उसी तरह से जो क्राइम की नेचर है वो भी चेंज हो रही है।
Right sir.
ठीक है, तो अब वो लोग जो इस तरह की इन्वेस्टिगेटिव टेक्निक्स या वो थेरीज़ या जो भी क्राइम से रिलेटेड कह लें कि नॉलेज है वो रखेंगे तो उनको पता होगा कि हमने society में कैसे क्या रोल परफॉर्म करना है और जो एक जिसे हम कहते हैं कि डेविएंट बिहेवियर जो है उसको ओवरऑल कैसे कंट्रोल करना है और ख़ुद भी किस तरह से प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन से या क्राइम से अवॉइड करना है और क्राइम से अवॉइड करना हमारे लिए कितना ज़रूरी है।
Right sir.
तो वो ख़ुद भी अपनी लाइफ में भी उसको जो है वो कह लें कि प्रैक्टिस कर सकते हैं और बाकी लोगों को भी उसमें हेल्प आउट कर सकते हैं और ओवरऑल society में पीस एंड स्टेबिलिटी को मेंटेन करने में और कॉन्फ्लिक्ट और कह लें कि जो क्राइम्स हैं उनको रिड्यूस करने में they can play a role.
Sir, criminology की तालीम जिसने हासिल की है, मिसाल के तौर पे आ, मैं एग्जांपल देता हूँ, एक्स ने criminology की तालीम हासिल की है, अब वो एक ऐसे वाई के साथ बैठा हुआ है जिसका एक क्रिमिनल स्टेट ऑफ माइंड है, तो सर ऐसे क्या एक्शन रिएक्शंस होंगे जिससे जिसने ये तालीम हासिल की होगी वो इंडिकेट कर सकेगा कि यार ये बंदा society के लिए ठीक नहीं है, तो मैं फ़ौरन से पहले वन फाइव पे कॉल करूं या अपने आसपास किसी भी एक सी, किसी सीनियर को जो अकल रखता है उसे बताऊं कि मेरे साथ इस तरह की बात कर रहा है और मुझे इसके जो अजम्पशंस हैं और जो प्रेडिक्शंस हैं जो वो दे रहा है वो मुझे अच्छे नहीं लग रहे, मतलब हैजर्डफुल हैं। सर ये कैसे इंडिकेट हो सकता है?
वैसे तो आप देखें criminology है वो स्टडी ऑफ criminal behavior है। ठीक है, बिहेवियर जो हमारे एक्शंस हमारे बॉडी से एग्जिबिट होते हैं तो बेसिकली वहाँ से हमें पता चलता है कि कोई बंदा जो है वो कन्फर्मिस्ट है, यानी वो रूल्स रेगुलेशन को फॉलो कर रहा है या वो डेविएंट है। अब आप जैसे ये कह रहे हैं कि उसकी जेस्चर्स, तो जेस्चर्स, बॉडी लैंग्वेज वो भी एक सॉर्ट ऑफ कम्युनिकेशन होती है, वहाँ से भी आप इन्फर कर सकते हैं कि फ़र्ज़ करें कोई एक इंडिविजुअल है, जैसे आप फरमा रहे हैं कि वो जो है उसकी मूवमेंट, उसकी जेस्चर्स जो हैं वो नॉर्मल आपको नहीं लग रही।
सर
फ़र्ज़ करें वो बड़ा बेचैन है, बार बार इधर उधर देख रहा है या कोई उसकी आ, कह लें कि उसकी बॉडी लैंग्वेज चेंज हो रही है, थोड़ा सा परप्लेक्स्ड है कि आप उसको देखें कि उस अगर वो इधर उधर देख रहा है या कोई कॉन्शियस है या बार बार फ़ोन पे वो कर रहा है, तो वो उस तरह की जेस्चर्स जो हैं वो आ, इस इस चीज़ को इंडिकेट करते हैं कि maybe he is going to do something which is not conformist action. तो इस तरह से आप उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं।
सर क्या कर सकते हैं। सर क्या डिप्रेशन जो है वो भी इंसान को किसी भी जुर्म की तरफ ले जाता है या किसी भी जुर्म में मुलव्विस कर सकता है? क्या इसको भी criminology किसी एस्पेक्ट से देखती है?
बिल्कुल, इसमें जो है depression, anxiety, this is one of the basic reason कि which lie within the within the inside of an individual, कि आप अगर ख़ुद से स्टेबल नहीं हैं, मतलब जो साइकोलॉजिकल वेलबीइंग है वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि इस पे बहुत सारी थ्योरीज मौजूद हैं कि अगर कोई भी एक इंडिविजुअल जो साइकोलॉजिकली खुद स्टेबल नहीं है तो उसकी प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा है कि वो कोई ना कोई वायलेशन करेगा।
मतलब डिप्रेशन और एंजाइटी के शिकार भी लोग क्राइम की तरफ क्राइम कमिट कर सकते हैं या किसी भी जुर्म में मुलव्विस हो सकते हैं।
बिल्कुल कर सकते, बिल्कुल, बल्कि उनकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है।
ज़्यादा है। ठीक है सर, पाकिस्तान में क्राइम कंट्रोल करने में criminology का क्या किरदार है?
जी जी, इस उसमें यह है कि criminology आपको इक्विप करती है, एक तो ये है कि थ्योरेटिकल नॉलेज के साथ कि आप क्राइम को as a social phenomena study करते हैं, मसलन उसकी क्या प्रोज एंड कॉन्स हैं, उसकी क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं, आप डिफरेंट डायमेंशन से क्राइम को स्टडी करते हैं होलिस्टिकली। यानी आप ये देखते हैं कि आप साइकोलॉजिकल बेसिस क्या है, सोशलॉजिकल फैक्टर्स क्या हैं जो क्राइम के लिए कह लें कि कंड्यूसिव एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर सकते हैं, या फिर ये है कि कोई जो है साइकोलॉजिकल इश्यूज़ क्या हैं जिनकी वजह से क्राइम हो सकता है।
राइट सर।
फिर ये है कि उसके बाद अगर एक इंडिविजुअल इस तरह की चीज़ों से इक्विप होता है, वो स्टडी करता है, उसको एक प्रैक्टिकली हम अपने बच्चों को जैसे इंटर्नशिप भी करवाते हैं, बहुत सारे जो लाइन डिपार्टमेंट है उनके साथ उनकी अटैचमेंट होती है, तो they learn different dimensions of criminality. तो जब उनको पता होता है वो एक नॉलेज और उसके साथ साथ कुछ कुछ जो उनका फील्ड वर्क है उससे उनकी बहुत सारी लर्निंग होती है, और फिर जो एक कह लें कि ओवरऑल होलिस्टिकली वो क्राइम की जो फ़िलासफ़ी है उसको अंडरस्टैंड करते हैं, इसलिए फिर उसमें वो एक कह लें कि एक पॉजिटिव रोल society में प्ले कर सकते हैं कि जब वो प्रैक्टिकली किसी भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करेंगे या even as a normal citizen भी वो society में रहेंगे, तब भी वो आम आदमी की निस्बत जो है वो क्राइम को ज़्यादा अच्छे तरीके से डील कर सकते
सर, नौजवानों में जराइम की बढ़ती शरह की क्या वजूहात हैं, आप क्या समझते हैं और इसको किस एस्पेक्ट से देखते हैं आप सर?
हैं। जी, ये एक बहुत बड़ा आ, मसला है कि हमें अपने यूथ जो है उस पर फोकस करना चाहिए, क्योंकि हमारे पास पाकिस्तान में इस वक्त एक बड़ा अच्छा यूथ बल्ज है और आलमोस्ट कोई सिक्सटी परसेंट जो पॉपुलेशन है that is Around thirty years of age या उससे कम है। तो वो एक एक बहुत बड़ा रिसोर्स है जिसे कि मैं समझता हूँ कि गवर्नमेंट को ऐसी पॉलिसीज़ बनानी चाहिए कि हमें यूथ को एक डायरेक्शन दें और उनको पॉजिटिव एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करें, क्योंकि अगर ये एक यूथ बल्ज जो है ये अनअटेंडेड रहेगा तो उससे एक प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगी कि वो ऐसी एक्टिविटीज़ में जाएंगी कि जो ज़्यादा कह लें कि यूज़फुल नहीं है। तो इसलिए एक तो अब उसमें अगर हम मोस्टली काजेज़ देखते हैं तो जैसे यूज़ ऑफ सोशल मीडिया है, उस पर प्रॉपर हमारी गाइडेंस होनी चाहिए कि बच्चों ने क्या चीज़ यूज़ करनी है, क्या नहीं करनी, क्योंकि इस पे कोई स्ट्रिक्ट मेजर्स जो है ना वो फ्रूटफुल नहीं होंगे। अब बच्चों को एक फ्रेंडशिप वाले माहौल में एक कह लें कि गाइडेंस हमें देनी है कि जैसे एक सेल फ़ोन है फॉर एग्जांपल, तो सेल फ़ोन में हर तरह की इंफॉर्मेशन है, जैसे एक लाइब्रेरी में हर तरह की इंफॉर्मेशन होती है।
नहीं होंगे।
तो we we need to guide our children कि आपने उस सोर्स को, उस रिसोर्स को कैसे आपने यूटिलाइज़ करना है और क्या उसमें पॉजिटिव चीज़ें हैं, क्या उसमें नेगेटिव चीज़ें हैं।
राइट,
और इसमें ख़ासकर जैसे आपने यूथ की बात की है तो ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट है कि ये जो एक फ़ेज़ ऑफ लर्निंग है, ख़ासकर एडोलेसेंस का जो छोटे बच्चे हैं, तो उनमें बहुत उनका जो फ़ेज़ है वो बहुत क्रूशल होता है in terms of their learning, कि उस वक्त उनकी जो पर्सनैलिटी डेवलप होगी, जो उनकी cognition regarding certain rules regulation बन जाती है, तो वो फिर पूरी लाइफ जो है वो वैसे ही रहते हैं। तो इसलिए इस जो सेगमेंट ऑफ पॉपुलेशन है इस पे हमें बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है।
सही। सर, जदीद टेक्नोलॉजी से लैस Punjab Safe Cities Authority sir, जहाँ पे आप इस वक्त मौजूद हैं, सर इस बारे आपने स्टूडेंट्स को पढ़ाते हैं या अवेयरनेस देते हैं कि यहाँ पे टेक्नोलॉजी किस तरह से इस्तेमाल हो रही है और जराइम की रोकथाम में कितनी मुआविन साबित हो रही है?
जी बिल्कुल, हम हमने SafeCity में अपने कुछ स्टूडेंट्स को विज़िट भी करवाते हैं और उनके बारे में थ्योरेटिकली भी बहुत ज़्यादा हम उनको इस तरह से बताते हैं।
राइट सर,
ये बेसिकली मैं समझता हूँ कि जो सेफ SafeCity का हमारा ये प्रोजेक्ट है ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। इसको अगर हिस्टोरिकली हम देखें तो जेरेमी बेंथम एक स्कॉलर गुजरे हैं, उन्होंने एक कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस करवाया था पेनॉप्टिकन का। पेनॉप्टिकन is basically जैसे वो ट्रेडिशनली एक जेल के अंदर जैसे एक टावर होता है तो उसके ऊपर एक बंदा बैठा होता है और सारे इनमेट्स को बड़ा वो गौर से देख रहा होता है, उनकी मूवमेंट्स को और कौन क्या कर रहा है कौन क्या नहीं कर रहा।
देख रहा होता है।
तो इस तरीके से वो एक कह लें कि एक ट्रेडिशनल कॉन्सेप्ट है। तो अब अगर हम देखें आज की इस ग्लोबल वर्ल्ड में तो पेनॉप्टिकन इज़ एवरीवेयर। आप भी यानी यहाँ पे SafeCity में बैठे हुए पूरे एरिया जो भी आपका ज्यूरिसडिक्शन उसमें है तो उसको आप यहाँ पे बैठे हुए सारी चीज़ों को आप मॉनिटर कर रहे हैं, ठीक है।
मॉनिटर कर रहे हैं।
इसी तरह से हमारे हर जगह पे, हर ऑर्गेनाइजेशन में, ऑफिस में, घरों में, मोहल्लों में सीसीटीवी कैमराज हैं और हम जो है वो वी आर बीइंग वॉच्ड। इसी तरह से हमारा जो फ़ोन के साथ इस तरह से कह लें कि सोशल मीडिया है, तो फ़ोन के ज़रिए से भी हम बहुत सारे लोगों को ट्रेस कर लेते हैं। तो SafeCity कम अज़ कम उस हवाले से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि इसको इसको जराइम को यानी एक मॉडर्न तरीका है कि आप ओवरऑल यहीं पे बैठे हुए पूरे एरिए को जो है वो आप वॉच कर रहे होते हैं एंड यू आर विजिलेंट, और जहाँ कहीं भी आपको कोई प्रॉब्लम नज़र आता है आप फ़ौरन उसको जो रेलेवेंट अथॉरिटीज़ हैं, एजेंसीज़ हैं, आप उनको कॉल करते हैं और इमीडिएटली जो है उसको डील किया जाता है।
सर लास्ट में कोई पैगाम देना चाहें नाजरीन को सर, और प्लीज़ आप इस कैमरे में देख के दे सकते हैं।
जी, मैं सबके लिए यही पैगाम देना चाहूँगा कि हमें हमेशा कानून और जो लॉ है, असूल और ज़वाबित हैं, उनकी पासदारी करनी चाहिए और हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि अपने मुल्क के लिए हम पीसफुल रहें और लोगों में खुशियाँ बांटें और कोशिश करें कि एक अच्छा शहरी होने का सबूत दें।
Thank you so very much sir, आपने अपना कीमती वक्त दिया हमें। ये थे हमारे साथ हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जामिया पंजाब प्रोफेसर रमज़ान साहब, Muhammad Ramzan साहब, जिन्होंने हमें बताया कि criminology क्या है, Criminal Behavior क्या होता है, एक्शन रिएक्शन व्यूज़ क्या होते हैं और किस तरह से आइडेंटिफाई किया जाता है एक क्रिमिनल स्टेट ऑफ माइंड को। तो ये था हमारा दूसरा सेगमेंट, हमारे साथ रहिए। अब इसके बाद चलेंगे अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ, लेकिन उससे पहले लेना होगा हमें एक break. Stay with us. Welcome back नाजरीन, गुड मॉर्निंग SafeCity में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं और अब बढ़ते हैं अपने लास्ट सेगमेंट की तरफ जो कि दिलचस्प और अजीब है। हम बहुत ही मेहनत करके न्यूज़ ढूंढ ढूंढ के लाते हैं कि अपने नाजरीन को एंटरटेन कर सकें अपने इस सेगमेंट में। और आज की हमारी पहली न्यूज़ ये है जो दिलचस्प और अजीब है कि दोनों हाथों से माजूर शख्स ने ड्राइविंग लाइसेंस हासिल कर लिया। जी हाँ, दोनों हाथों से माजूर शख्स ने ड्राइविंग लाइसेंस हासिल कर लिया और ये कोई छोटी बात नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है कि जिसके हाथ नहीं हैं, लोग गाड़ी तो हाथ से चलाते हैं लेकिन हाथों के बगैर उसने ड्राइविंग लाइसेंस अपना हासिल कर लिया और वो गाड़ी चलाने में माहिर निकला अपने पैरों से। अपने पैरों की मदद से वो गाड़ी चलाने में माहिर निकला और उसके इतने अच्छे स्किल्स हैं, उसने अपने पैरों को इस तरह से ट्रेन किया हुआ है कि उसको ड्राइविंग लाइसेंस देने पर गवर्नमेंट मजबूर हो गई। ये शहरी कहाँ का है? ये भारत का शहरी है, चेन्नई का रिहायशी है, तीस साला थानसन।
तीस साल थानसन इसका नाम है, जिसने टांगों से गाड़ी चलाने का हुनर सीखा हुआ है और वो लोग देख के हैरत में भी हैं, परेशान भी हैं और गवर्नमेंट मजबूर हो गई कि इसको लाइसेंस मिलना चाहिए because he is perfect in driving. तो ये एक बड़ी ही एंटरटेनिंग और दिलचस्प किस्म की खबर थी जो मैंने कहा अपने नाजरीन से शेयर करूं। बढ़ते अब अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट ख़बर की तरफ। वो ख़बर भी बहुत ज़्यादा ही ये अजीब खबर है, पहली वाली दिलचस्प थी, ये वाली अजीब है। और ये अजीब खबर हमारे पास ये है कि अमेरिका का एक शहर है बॉस्टन, यहाँ पर एक ऐसा कानून है जो कि जब मैंने पढ़ा तो मुझे बड़ी हैरत हुई, मुझे लिटरली बड़ी हैरत हुई ये कानून पढ़ के कि रात को आप बिस्तर पर सोने नहीं जा सकते अगर आप नहाए ना। जी हाँ, सुन के हैरत हुई ना आपको? बिल्कुल, ये बॉस्टन में कानून है, अमेरिका की जो सिटी है बॉस्टन, कि आप रात को नहाए बगैर सो नहीं सकते और संडे वाले दिन नहाने पे पाबंदी है, संडे को नहा नहीं सकते। तो ये एक अजीब व गरीब किस्म की बात है, अजीब व गरीब किस्म का कानून है और उसकी वजह शायद ही होती होगी कि माहौल की आलूदगी, पॉपुलेशन और गंदगी से बचाओ, या कोई भी उन्होंने ऐसा सिस्टम बनाया होगा जिसकी वजह से उन्होंने ये कानून मुतारिफ़ करवाया है। और ये बहुत ही अजीब कानून है। हम हमें अगर कोई ये कहे कि आपने सोना है और सोने से पहले लाजमी नहाना है, जो कि एक अच्छी बात है नहाना, लेकिन हम तो भाई मनमौजी हैं, हम लोग तो मनमौजी हैं, हमारा दिल करता नहाते हैं, दिल करता तो चार चार दिन पाँच पाँच दिन तक नहीं नहाते और फिर दूसरों को परेशानी में डालते हैं जो आपके इर्द गिर्द बैठे हुए होते हैं। तो ये हम दो खबरें आपके लिए दिलचस्प और अजीब ढूंढ के लाए थे। आपने कमेंट अगर करना है तो वो आप हमें बताएंगे कि हम हमारे शो के अंदर क्या इम्प्रूवमेंट्स आनी चाहिए। लॉ इन्फोर्समेंट हमारा जो इदारा है Punjab Safe Cities का, उस उसके मुकाबले उसको देखते हुए क्या तब्दीलियाँ आनी चाहिए, और अगर किसी भी किस्म की आप चीज़ चाहते हैं जो हम अपने प्रोग्राम के अंदर ऐड करें तो वो हमने कमेंट करके बतानी है, हमारे शो का फीडबैक आपने कमेंट करके बताना है और ये बताना है कि हम आप क्या चीज़ ऐड करें, क्या चीज़ सब्ट्रैक्ट करें, किस तरह से बेहतरी आ सकती है हमारे प्रोग्राम में और हम किस तरह से कानून को इफ़ेक्टिव बनाकर लोगों की मदद कर सकते हैं। तो ये आपने बताना कहाँ है, आपने जी ट्विटर पे बताना है। हमारा ट्विटर अकाउंट है PSCA Safe Cities और हमारा फेसबुक अकाउंट है Punjab Safe Cities. इन दो अकाउंट्स पे आपने हमें अब कमेंट करके बताना है। तो अब हुआ जाता है प्रोग्राम का वक्त ख़त्म। मिलेंगे आपके साथ दोबारा एक नए सेगमेंट में, नए सेगमेंट्स के अंदर और नए Morning Show में। इससे इसके साथ साथ आप मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।